Friends, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे क्लास सिक्स की साइंस की Worksheet नंबर 31 और डेट है 5 फरवरी 2021। तो बच्चों, आज की Worksheet में हम लोग भोजन के घटक की पुनरावृत्ति करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. और इसमें हमें संतुलित आहार के बारे में जानना है। संतुलित आहार किसे कहते हैं, इसे हमने पिछले वर्कशीटों में पढ़ा है। तो चलिए एक बार पुनः देख लेते हैं। वह आहार जिसमें पोषक तत्व उचित मात्रा व समान अनुपात में हों, जिससे मनुष्य का शरीर स्वस्थ रहे। उसमें कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन, विटामिन, खनिज लवण और पानी उचित अनुपात में होने चाहिए। संतुलित आहार का मतलब ये होता है कि हमारे शरीर को पूरा पोषक तत्व मिले। हमारे शरीर को जिन पोषक तत्वों की आवश्यकता हो वे सारे पोषक तत्व उस भोजन में मौजूद रहने चाहिए, जिसे कि हम लोग संतुलित आहार कहते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न एक है कि नीचे दी गई खाद्य सामग्रियों में से चुनकर अपनी संतुलित आहार की थाली बनाइए। जैसे यहाँ दिया गया है केला, दाल, चाउमीन, पालक, मैगी, घी, चॉकलेट, चिप्स, संतरा, अंकुरित बीज, बर्गर, गुड़, अंडा, मछली, रोटी, डोसा, चावल, मोमोज, गन्ना और पास्ता। तो सबसे पहले बच्चों हम जानते हैं कि हमें जंक फूड खाने से बचना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा प्राकृतिक चीज़ों का ही सेवन करना चाहिए। हमें पैकेट फूड जो होते हैं, जो भोजन पैकेटों में बंद रहते हैं और बहुत दिनों तक दुकानों में रखकर बेचे जाते हैं, उन भोजनों को भी खाने से बचना चाहिए। तो हमारे लिए संतुलित आहार की थाली क्या हो सकती है कि उस थाली में क्या-क्या हो, केला हो, दाल हो, दाल प्रोटीन के बहुत अच्छे स्रोत होते हैं तो दाल होनी चाहिए। पालक, पालक से क्या मिलता है, पालक से लौह तत्व मिलता है जिससे कि हमारे शरीर में खून बनता है। मैगी नहीं खानी चाहिए, चाउमीन भी नहीं खानी चाहिए, घी खानी चाहिए, घी से वसा मिलता है। चॉकलेट नहीं खाना चाहिए, चिप्स तैलीय पदार्थ होता है, चिप्स वगैरह खाने से बचना चाहिए। संतरा खाइए, संतरा में विटामिन सी मिलता है। और अंकुरित बीज खाइए, अंकुरित बीज जैसे चना का या मूंग का, ये सब अंकुरित बीज खाना चाहिए। बर्गर मत खाइए, गुड़ खाइए, गुड़ प्राकृतिक चीज़ है। अंडा, मछली, रोटी खाइए, अंडा, मछली, रोटी, डोसा, मोमोज, इन सबसे बचना चाहिए। पास्ता से भी बचना चाहिए। और चावल और गन्ना, गन्ना से तो हम जानते हैं क्या मिलता है, पिछले Worksheet में हमने पढ़ा था, गन्ना से कार्बोहाइड्रेट मिलता है। तो ये सभी जो भोजन हैं ये हमारे लिए संतुलित आहार हो सकते हैं, क्योंकि इन भोजन से हमारे शरीर में जिन पोषक तत्वों की आवश्यकता है वे सारे पोषक तत्व मिल जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि पोषक तत्व भोजन में वे यौगिक हैं जो हमें ऊर्जा प्रदान करते हैं, शरीर की मरम्मत और विकास में सहायता प्रदान करते हैं और विभिन्न जीवन प्रक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन आदि। अब यहाँ प्रश्न है कि क्या सभी मनुष्यों को एक ही मात्रा में पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है? तो नहीं, आपके काम करने और रहने के तरीका पर निर्भर करता है कि आपको कितने पोषक तत्व की आवश्यकता है। उसके बाद प्रश्न तीन है, पोषक तत्वों के बारे में और जानने के लिए नीचे दिए गए शब्दों को पूरा करें। तो ये है विटामिन, यहाँ जगह कम है इसलिए मैं बगल में लिख देता हूँ विटामिन और सॉरी विटामिन। उसके बाद ये है वसा और यहाँ होगा कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट। उसके बाद यहाँ होगा प्रोटीन, यहाँ लिख दीजिए प्रो और यहाँ लिख दीजिए ना, हो गया प्रोटीन। और यहाँ पानी। तो ये सभी हमारे पोषक तत्व हैं, इनकी हमारे शरीर को बहुत आवश्यकता होती है। तो बच्चों, एक सुंदर शरीर और स्वस्थ शरीर पाने के लिए हमें संतुलित आहार की बेशक आवश्यकता पड़ती है और आपको संतुलित आहार के विषय में जानना चाहिए और वैसे ही भोजन करनी चाहिए। तो इसी के साथ आपकी Worksheet समाप्त होती है और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट आप लोग किया कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.